सुशान सिंग राजपूत के दोस्त और फ्लाट मेड सिधाद पिठानी की 26 जून को शादी है अपनी शादी के लिए उन्होंने बेल के लिए अपील की थी वो चाते थे कि शादी के लिए उन्हें बेल पर छोड़ा जाए और आज उनकी बेल की सुनवाई के दौरान क्या हुआ है मैं ही ना कुमावत फिलमेंडों पर आपको बताऊंगी तो सिधाद पिठानी को बेल दे दी गई है और उन्हें शादी के लिए 10 दिन की राहत दी गई है जी हाँ उन्हें दो जुलाई को फिर से सरेंडर करना होगा उनके वकील जो है तारिक सैयद उन्होंने इस बात का खुलासा किया उन्होंने कहा कि हाँ उसे humanitarian ground पर दस दिन की बेल मिल गई है और उसको दो जुलाई को वापस सरेंडर करना होगा वहीं समीरवान खेड़े जो कि NCB के zonal director है उन्होंने भी इस बात को confirm किया कि उसको सिरफ 10 दिन के लिए ही राहत मिली है वो शादी करके वापस सरेंडर करेगा दो जुलाई को तो उसको फिलाल जो है बेल पर हम छोड़ देंगे तो इस बात का खुलासा हुआ है कि सिधात पिठाणी को 10 दिन की इन्टरिम बेल मिली है उनको 10 दिन की राहत मिली है 26 June को उनकी शादी है और शादी के बाद 2 जुलाई को उनको फिर से surrender करना है तो आप सबी जानते हैं कि NCB काफी समय से सद्धात पिठानी की तलाश कर रही थी लेकिन उनका कुछ भी पता नहीं चल रहा था उन्होंने अपने पुराने सोशल मीडिया पेजिस भी delete कर दिये थे लेकिन एक दिन अचानक उन्हों ने अपनी जिम की और उसके बाद सगाई की तस्वीरे डाली जिसके बाद साइबर टीम ने उनको trace किया और हैदराबाद से उनको गिरफतार किया गया